गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं सुनील काद्यान। आज हम बात करेंगे अगर हमें B.TECH में एडमिशन लेना है तो किस BRANCH में लेना चाहिए, किस ऑर्गेनाइजेशन में लेना चाहिए, किस इंस्टीट्यूशन में लेना चाहिए जहां पे हमारे बच्चे का भविष्य उज्जवल हो, जहां पे एक ब्राइट फ्यूचर बच्चे को मिल जाए। आज हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ फैक्ट्स के ऊपर। पॉइंट होते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जब आप बच्चे का एडमिशन के लिए जाते हैं। Number one placement, number two quality education with practical exposure and number three is investment. वैसे इनपुट ये होता है और आउटपुट ये होता है, हमने रिवर्स ऑर्डर पे लिया है क्योंकि बच्चे के लिए हम कितना भी इन्वेस्ट तो कर लेते हैं लेकिन आउटपुट हमें मिलना चाहिए, हमें बेटर आउटपुट मिलना चाहिए। तो इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है हमारे लिए? PLACEMENT. क्या बच्चे की इजीली PLACEMENT हो जाएगी? हंड्रेड परसेंट PLACEMENT होगी। Number two quality education with practical exposure. Placement के लिए हमें क्या चाहिए? QUALITY EDUCATION चाहिए, PRACTICAL EXPOSER चाहिए। क्या संस्थान बच्चे को PRACTICAL EXPOSER दे पा रहा है? नंबर थ्री इज इन्वेस्टमेंट. इतना इन्वेस्टमेंट करना है ताकि हमें मैक्सिमम आउटपुट मिल सके। तो मैं बात करना चाहूंगा एक ऐसे ही संस्थान की जहां पे आपको ये तीनों क्वालिटीज मिलेंगे। फैक्ट्स के साथ मैं आपके साथ बात कर रहा हूं, जहां पे आपको तीनों चीज मिलेंगी, गारंटीड मिलेंगी। वो संस्थान का नाम है Central Institute of Plastic Engineering and Technology, CIPET Murthal, जहां पे B.TECH की शुरुआत हो रही है विद PLASTICS TECHNOLOGY. तो सबसे पहले मैं आपको एक टेक्निकल कॉन्सेप्ट की तरफ लेके जाना चाहूंगा। आज की इंडस्ट्रीज की रिक्वायरमेंट है light in weight and high strength materials. आपके पास आपकी बाइक है, साइकिल है, आपके पास कार है, आप देखिए कितने पार्ट्स थे जो पहले मेटेलिक होते थे और अब उनको रिप्लेस कर दिया गया है PLASTICS के साथ। आप अपनी डेली यूज की चीजें देख लीजिए, पार्ट्स देख लीजिए, कंपोनेंट्स देख लीजिए, जो रिप्लेस पहले जो मेटेलिक यूज होते थे अब किससे बनते हैं? PLASTICS से बनते हैं। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए starts the new course that is plastics technology. आप कहेंगे QUALITY EDUCATION वहां पे मिलेगी, हम कैसे मान लें? बच्चों मैं आपको बताना चाहता हूं, Central Institute of Plastics and Technology जो है केवल एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट नहीं है, वहां पे प्रोसेसिंग सेल भी है जहां पे प्रोडक्शन की जाती है, जहां पे आपको PRACTICAL EXPOSER दिया जाता है, बट लाइव डेमोन्स्ट्रेशन आपके सामने किया जाएगा। तो एक industrial exposure within the organisation आपको दिया जाएगा। यहां पे आपको मिलेगी quality education with practical exposure. Investment, एक GOVERNMENT ऑफ इंडिया का इंस्टीट्यूशन है जहां पे इन्वेस्टमेंट आपकी मिनिमम होती है as compare to the private organisations. Maximum होती है आपकी PLACEMENT के लिए अपॉर्चुनिटी कहां पे? GOVERNMENT इंस्टीट्यूशन में। जो भी आपकी कोर कंपनीज होती है वो प्रेफर सबसे पहले किसको करती है? GOVERNMENT इंस्टीट्यूशंस को करती है PLACEMENT के लिए, क्योंकि उनको पता है PRACTICAL EXPOSER दिया जाता है वो GOVERNMENT ऑर्गेनाइजेशंस में दिया जाता है। जो फैसिलिटीज दी जाती हैं वो मैक्सिमम कहां दी जाती हैं? GOVERNMENT ऑर्गेनाइजेशंस में दी जाती हैं। तो मेरे दोस्तों, मेरे कहने का सीधा सीधा मतलब है, अगर आप B.TECH करना चाहते हैं तो PLASTICS TECHNOLOGY आपके लिए एक बेहतरीन BRANCH हो सकती है जो आपके फ्यूचर को बहुत अच्छा बना सकती है। तो जहां पे आप B.TECH अगर करना चाहते हैं, आपका माइंड सेट हो चुका है, तो CIPET MURTHAL में आइए और आप अपना एडमिशन सीट सिक्योर कीजिए। बहुत लिमिटेड सीट के साथ B.TECH आपकी बात स्टार्ट हो रही है, केवल 60 लिमिटेड सीट्स हैं हमारे पास। अगर इंस्टीट्यूट के रिगार्डिंग, अगर BRANCH के रिगार्डिंग आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है nine seven two eight nine five zero triple eight और मेरा ईमेल एड्रेस है sun Kadyan at the rate Gmail dot com. Okay, thank you, thank you for listening.